सुप्रभात बच्चों, आज हम त वर्ग का दूसरा व्यंजन व्यंजन थ करेंगे। तो आओ देखते हैं व्यंजन थ के कुछ शब्द। थ से थाली। थाली में मम्मी खाना बनाकर हमें परोसती है। थ से थर्मस। थर्मस में चीज गरम रहती है। थ से थर्मामीटर। थर्मामीटर से हम अपने शरीर का तापमान मापते हैं। थ से थन। गाय के थन से हमें मिलता है पौष्टिक दूध। हमें दूध को दिन में दो बार पीना चाहिए। थ से थानेदार। थानेदार पुलिस स्टेशन में होता है और वह यह देखरेख करता है कि शहर में सब चीजें ढंग से हों। थ से थैला। सामान रखने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं थैला। थ से थकान। कभी कभी ज्यादा काम करने से हमें थकान हो जाती है। तो आओ बच्चों, अब हम व्यंजन थ की कहानी सुनेंगे। एक लड़का था जिसका नाम थॉमस था। उसे खाना खाना बहुत अच्छा लगता था और उसकी माँ भी स्वादिष्ट स्वादिष्ट खाने बनाकर उसको थाली में परोसती थी। माँ ने एक दिन थॉमस को कहा, थॉमस, थॉमस, मैं बाजार जा रही हूँ। तो थॉमस ने कहा, माँ, माँ, मैं भी चलूंगा। मैं बाजार से चॉकलेट लूंगा माँ, मुझे खाने में बहुत अच्छी लगती है। नहीं थॉमस, ज्यादा मीठा नहीं खाते। अच्छा मम्मी ठीक है, पर मुझे आप बाजार तो ले जाओ अपने साथ। माँ ने थॉमस से कहा, अच्छा चलो ठीक है, जाओ जाकर पीछे दरवाजे के पीछे एक थैला पड़ा है, वह ले आओ। मुझे बाजार से कुछ सब्जियां लेनी है, थैले में डालकर लेकर आएंगे। और थॉमस भाग कर गया और माँ के लिए थैला ले आया। फिर वह दोनों बाजार गए। माँ ने बाजार से कुछ सब्जियां खरीदी और उन्हें थैले में भर लिया। और जब वह बाजार से वापस आ रहे थे तो अचानक जोर से बारिश होने लगी और थॉमस डर गया बारिश की जोर से आवाज सुनकर और वह माँ के पीछे छुप गया।
पर वह दोनों गीले हो गए बारिश में और वह वापस जब घर आए तब माँ ने थॉमस को बोला, जल्दी से तुम कपड़े बदल लो, मैं तुम्हें गर्मा गर्म थर्मस में से पानी पिलाती हूँ और थाली में खाना खिलाती हूँ। थॉमस ने अपनी माँ को कहा, माँ, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही मेरी तबीयत, मुझे बहुत थकान सी हो रही है। तो माँ ने कहा, कोई बात नहीं थॉमस, तुम अभी पलंग पर लेटो, मैं तुम्हें एक बारी थर्मामीटर लगाकर देख लेती हूँ। माँ ने जब थॉमस को थर्मामीटर लगाया तो देखा थॉमस को तो बुखार हो गया बारिश में भीगने की वजह से। फिर माँ ने उसे जल्दी से बुखार की दवाई दी और कहा कि तुम थोड़ी देर सो जाओ, तुम्हें आराम मिलेगा। थॉमस ने दवाई खाई और अगले दिन उसका बुखार ठीक होने लगा। तो बच्चों, आज आपने थ व्यंजन की कहानी सुनी, तो चलो आओ अब एक बारी दोबारा से दोहराते हैं हमारी कहानी में व्यंजन थ के कौन-कौन से शब्द आए।